Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज है नाइन्थ अक्टूबर 2020 और आज की Current Affairs में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और PDF के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आपको बताया है कि साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र, इन क्षेत्रों में जिनको भी नोबेल पुरस्कार मिलेगा उनके नाम आपको अच्छी तरह से याद कर लेने हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन आएँगे। तो यहाँ पर साहित्य का नोबेल पुरस्कार की बात की गई है तो ये मिला है लुइस ग्लूक को, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो साल 2020 का साहित्य नोबेल पुरस्कार अमेरिका के कवि लुइस ग्लूक को उनकी बेमिसाल काव्य आवाज़ के लिए दिया गया है, जो कि खूबसूरती के साथ व्यक्तिगत अस्तित्व को बताती है। और साहित्य का जो नोबेल पुरस्कार है वो Swedish Academy of Stockholm Sweden द्वारा प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो लुइस ग्लूक के बारे में बात करते हैं तो उनका जन्म सन उन्नीस सौ तैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी थ्री में न्यूयॉर्क में हुआ था और वो वर्तमान में कैम्ब्रिज में, कैम्ब्रिज की जो विश्वविद्यालय है उसमें अंग्रेजी की प्रोफेसर हैं। ठीक है, साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि उनको पुलित्जर पुरस्कार 1993 और राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार 2014 ये भी पुरस्कार मिल चुके हैं। ठीक है, तो ये एक महिला है, तो आप ध्यान रखेंगे कि हाल ही में साहित्य का नोबेल पुरस्कार लुइस ग्लूक को मिला है, तो ऑप्शन आपका बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, India post payment bank के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा जे वेंकट रमू, ऑप्शन डी सही होगा। तो जे वेंकट रमू को India post payment bank IPPB का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। वो सुरेश सेठी का स्थान लेंगे, जिन्होंने मार्च 2020 तक इस पद पर काम किया था। और वेंकट रामुजू वर्तमान में इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक में मुख्य डिजिटल अधिकारी के रूप में कार्यरत हैं और उन्हें तीन साल की अवधि के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। ध्यान रखेंगे इनका कार्यकाल तीन वर्ष का होगा। तो बात करते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में। तो इस बैंक की स्थापना 2018 में हुई थी। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की स्थापना वर्ष 2018 में हुई थी और इसको बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा 22 के तहत भुगतान बैंकिंग कंपनी के रूप में शामिल किया गया था, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारतीय कपास का पहला ब्रांड और लोगो हाल ही में किसने लॉन्च किया है? तो इसका आंसर होगा स्मृति ईरानी, ऑप्शन सी सही होगा। तो केंद्रीय कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से द्वितीय कपास दिवस पर भारतीय कपास के जरिए भारतीय कपास के लिए अब तक का पहला ब्रांड और लोगो लॉन्च किया है, ठीक है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये भारतीय कपास का लोगो है। और अब भारत के प्रीमियम कपास को विश्व कपास व्यापार में कस्तूरी कपास के रूप में जाना जाएगा। कस्तूरी कपास कॉटन सफ़ेदी, चमक, मृदुलता, शुद्धता और अनूठेपन और भारतीयता का एक प्रतिनिधित्व करेगा, ठीक है। भारतीय कपास की बात करें तो भारत जो है कपास का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक और दुनिया में कपास का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है, राइट। और बात करते हैं कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सह अध्यक्ष की, तो इसके अध्यक्ष और सह प्रबंधक हैं वो हैं प्रदीप कुमार अग्रवाल और कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर कौन बने हैं? ठीक है, यहाँ पर डिप्टी गवर्नर की बात की गई है, तो इसका आंसर होगा एम राजेश्वर राव, ऑप्शन यहाँ पर डी सही होगा, ठीक है। देखिए मैं आपको याद दिला दूँ कि रजनीश कुमार एसबीआई के प्रमुख अभी थे, जो कि अभी उन्होंने उनके स्थान पर दिनेश कुमार खारा नए अध्यक्ष बने हैं एसबीआई के, जो कि ऑप्शन बी में लिखे हुए हैं। लेकिन यहाँ पर आपसे आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर की क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही होगा, ठीक है। तो केंद्र सरकार ने 7 अक्टूबर 2020 को एम राजेश्वर राव को भारतीय रिजर्व बैंक का नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया है। इससे पहले एम राजेश्वर राव आरबीआई के कार्यकारी निदेशक के तौर पर कार्यरत थे। वो केंद्रीय बैंक के चौथे डिप्टी गवर्नर के रूप में एन एस विश्वनाथन की जगह लेंगे। एन एस विश्वनाथन ने स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए जून में अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले वर्ष 2020 में पद से इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। तो वर्तमान में रिजर्व बैंक में चार डिप्टी गवर्नर हैं और एम राजेश्वर राव के अलावा जो डिप्टी गवर्नर हैं वो है M D Patra, B P Kanungo और एम के जैन, ठीक है। और आरबीआई के वर्तमान में जो गवर्नर हैं, जो कि 25वें गवर्नर हैं, वो हैं शक्तिकांत दास। आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा 8 अक्टूबर, ऑप्शन सी सही होगा। तो भारतीय वायुसेना दिवस हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है और इस वर्ष भारतीय वायुसेना अपनी 88वीं वर्षगांठ मना रही है, ठीक है, 88 वर्षगांठ मना रही है। और भारतीय वायुसेना की आधिकारिक तौर पर जो स्थापना हुई थी वो ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा रॉयल भारतीय वायुसेना के रूप में 8 अक्टूबर सन 1932।
1932 को हुई थी और 1950 में इसका नाम बदलकर भारतीय वायुसेना कर दिया गया, जिसमें से रॉयल शब्द को हटा दिया गया। ठीक है, तो इन सब पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स की स्थापना 8 अक्टूबर सन 1932 को हुई थी, जिसमें भारतीय वायुसेना ने कई युद्धों और ऐतिहासिक अभियानों में भाग लिया था। ठीक है, और इसकी स्थापना आधिकारिक तौर पर ब्रिटिश साम्राज्य की सहायक वायुसेना के रूप में की गई थी। तो ये भी बात ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस पार्टी के अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान का निधन हो गया है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें जो राइट आंसर होगा लोक जनशक्ति पार्टी, ऑप्शन बी सही होगा। टेलीग्राम पर मैंने इस न्यूज़ की अपडेट कल दे दी थी, आपने देखा होगा। तो देखिए, केंद्रीय उपभोक्ता कार्य, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान का निधन अभी हाल ही में हो गया है और उनका जो जन्म हुआ था वो 5 जुलाई 1946 को हुआ था। वो लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष और 8 बार लोकसभा सांसद और वर्तमान में राज्यसभा से सांसद थे। ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि रामविलास पासवान ने अपना राजनीतिक करियर संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के सदस्य के रूप में शुरू किया था। 1969 में बिहार विधानसभा के लिए वो चुने गए थे। इसके बाद रामविलास पासवान 1974 में लोक दल में शामिल हो गए और इसके महासचिव भी बने। उन्होंने आपातकाल का विरोध भी किया था और इस अवधि के दौरान उनको गिरफ्तार भी किया गया था। वे 1977 सन 1977, ठीक है, सन 1977 में हाजीपुर निर्वाचन क्षेत्र से जनता पार्टी के सदस्य के रूप में लोकसभा सांसद पहुंचे थे। 1980, नवासी, उन्नीस सौ छियानवे, अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार चौदह में वो लोकसभा के लिए चुने गए। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में टिसरकोन, ठीक है, हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किसने किया है? तो इसका जो राइट आंसर है रूस, ऑप्शन बी सही होगा। तो टिसरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण रूस ने किया है और इस मिसाइल को व्हाइट आर्क रूसी आर्कटिक में एडमिरल गोक्सेव फ्रिगेट ने लॉन्च किया है। इस मिसाइल ने 28 किलोमीटर अपनी प्रक्षेपक वक्र की अधिकतम ऊंचाई के साथ चालीस सौ, अ, चार सौ पचास किलोमीटर की, अ, दूरी भी तय की है। ठीक है, और साथ ही साथ ये उड़ान परिचालन 4.5 मिनट में कंप्लीट हुई और मिसाइल, अ, मैच 8 पर एक हाइपरसोनिक गति पर पहुंच गई। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे रूस के बारे में। तो रूस की राजधानी है मास्को, मुद्रा है रूबल और वहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, हाल ही में किस देश के सबा अल खालिद अल सबाह ने इस्तीफा दे दिया है। तो ये कुवैत देश के प्रधानमंत्री हैं, ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे कुवैत देश के प्रधानमंत्री हैं। तो प्रधानमंत्री सबा अल खालिद अल सबाह के नेतृत्व वाली कुवैती सरकार ने नवंबर 2020 में होने वाले आगामी आम चुनाव के चलते अमीर नवाफ अल अहमद अल जबर अल सबाह ने को इस्तीफा सौंप दिया है और उन्होंने 2019 में पीएम के रूप में कारोबार संभाला था, ठीक है। तो बात करते हैं कुवैत की, तो राजधानी है कुवैत सिटी, मुद्रा है कुवैती दीनार, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, मास्क की कीमत निर्धारित करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है महाराष्ट्र, ऑप्शन यहाँ पर डी सही होगा। तो महाराष्ट्र में मास्क और सैनिटाइजर की कीमत को नियंत्रित करने के लिए संयुक्त समिति ने राज्य सरकार को एक रिपोर्ट सौंपी है। सरकार की मंजूरी के बाद संशोधित दर पर मास्क बेचना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही महाराष्ट्र मास्क की कीमतों में कटौती करने वाला पहला राज्य बन जाएगा। साथ ही सैनिटाइजर की कीमतों को भी नियंत्रित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में जन आंदोलन अभियान किसने शुरू किया है? तो इसका आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, ऑप्शन ए सही होगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड नाइन्टीन उचित व्यवहार के लिए एक अभियान जन आंदोलन शुरू किया है। आगामी त्योहारों और सर्दियों के बीच और इस मौसम के साथ साथ अर्थव्यवस्था को फिर से शुरू होने के मद्देनज़र अभियान शुरू किया गया है। उन्होंने लोगों से हमेशा मास्क पहनना, हाथ धोना और सामाजिक दूरियों का पालन करना जैसी बातों को याद रखने का एक आग्रह किया है। तो आप ध्यान रखें कि जन आंदोलन जो अभियान है वो कोविड नाइन्टीन के पर्सपेक्टिव में शुरू किया गया है, राइट। तो ये रही आज की वीडियो की टॉप टेन Current Affairs question जो कि आपने स्टडी किए। नेक्स्ट वीडियो से मैं कोशिश करूंगा कि जो भी टेन क्वेश्चंस होंगे उनमें स्टार की मैं रेटिंग दिया करूंगा, वन स्टार, टू स्टार और थ्री स्टार। इससे क्या होगा कि आपको पता चल सकेगा कि थ्री स्टार वाला जो क्वेश्चन है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपको छोड़ना नहीं है याद करने से। टू स्टार का जो क्वेश्चन होगा वो ठीक ठाक है और वन स्टार का मतलब उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह की रेटिंग से होगा क्या कि आपको ये समझने में मदद होगी कि कौन सा क्वेश्चन आपके लिए अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो कोशिश करते हैं कल से। चलिए यहाँ पर देखते हैं कल की क्विज का आंसर। तो कल आपसे पूछा गया था हाल ही में इंडिया टुडे हेल्थगिरी पुरस्कार किस राज्य को प्रदान किया गया है, तो इसका आंसर होगा केरल। दूसरा क्वेश्चन था आपका जीएस से रिलेटेड, पहला पृथ्वी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था, तो इसका आंसर होगा रियो डी जेनेरो, ब्राजील में है, ठीक है। और आज का Current Affairs का क्वेश्चन है, गिद्धों के लिए उत्तर प्रदेश का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र किस जिले में स्थापित किया गया है, तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। दूसरा क्वेश्चन जीएस से रिलेटेड है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ काफ़ी टफ हो सकता है आपके लिए अगर आपने कॉन्सेप्ट को सही से नहीं समझा है।
तो क्वेश्चन आपके सामने है कि किस रिट के तहत सर्वोच्च न्यायालय किसी अधीनस्थ न्यायालय को उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर सुनवाई करने के लिए रोक सकता है। क्वेश्चन को मैं आपको समझा देता हूं कि ऐसी कौन सी रिट है जो चार ऑप्शन में रिट, चार प्रकार की रिट दी गई हैं, तो इनमें से वो कौन सी रिट है जिसके तहत सर्वोच्च न्यायालय किसी अधीनस्थ न्यायालय को, उससे निचले न्यायालय को ये रोक सकता है कि आप अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर के मामले की सुनवाई कर रहे हैं, उसको आप सुनवाई नहीं कर सकते हैं। ठीक है, सपोज that Uttar Pradesh का उच्च न्यायालय और बिहार के उच्च न्यायालय या जो है मध्य प्रदेश से संबंधित मामलों की सुनवाई करता है, तो एक तरह से ये बाहर सुनवाई होगी। उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय में जो सुनवाई होगी वो उत्तर प्रदेश राज्य से ही रिलेटेड होगी। मध्य प्रदेश राज्य में जो भी सुनवाई होगी वो मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय करेगा। ठीक है, तो जब अधिकार क्षेत्र से बाहर कोई सुनवाई होती है या कोई भी मैटर, सपोज that अगर कोई ऐसा मैटर है जिसकी सुनवाई सर्वोच्च न्यायालय में ही हो सकती है, उच्च न्यायालय या जिला अधीनस्थ न्यायालयों में नहीं हो सकती है, तो वो कौन सी रिट है जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट इसको मना कर सकता है, तो वो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, इसका आंसर अब आप जरूर बताइएगा। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।